कॉंग्रेस ने क्या किया? कॉंग्रेस ने सिर्फ समाज को बाटा जाती, मात, पंध के नाम पर बटवारा किया कॉंग्रेस ने शाथन के नाम पर सिर्फ तुष्टी करण को बढ़ावा दिया कॉंग्रेस की बेरुखी का सबसे बड़ा प्रमान हमारी बीदरी आर्ट है कुछ दिन पहले बीदरी आर्ट की दसक्तों तक सेवा करने वाले साथी शार रशीत एहमद कादरी को पत्म पुरस्कार मिला कॉंग्रेज की सरकार ने उन्हें सिर्फ हतासा दी थी की निराशा दी थी भाई और बहनों बीदर एक भारत थ्रेश्ट भारत की तिर्टस्तली है गोराटा यहां से ज़्यादा दूर नहीं है गोराटा में किसानों के बलिदान को कॉंग्रेस ने भूला दिया था सिर्फ इस डर से कि कहीं कॉंग्रेस का वोट बेंक नाराज ना हो जाए वहां जो शहीदों का स्मारक पत्थर था उससे भी जो धूल सफाई का का यह भी बीजेपी ने किया भाईयों अब तो दर्जनों बलिदानियों को समर्पीत सहीद स्मारक महां बन गया है और तिरंगा सांसे लहरा रहा है साथियों अस्थीर सरकार जोड़ तोड़ से बनी सरकार के दुश्परणाम करना टकाने बहुत भुपते हैं एक अस्थीर सरकार एक अस्थीर सरकार का फोकस लोगों की सेवा पर नहीं होता है आपको याद होगा कि कॉंग्रेस जी डीएस सरकार के मुख्याने माना था कि वो कॉंग्रेस की दया पर चल रहे है जी डीएस की जवाब देही कॉंग्रेस के प्रति है करना टका के लोगों के प्रति नहीं है ये जो उनका सप्ता प्रेम है, ये जो उनका कुर्सी गवाने का डर है, ये उन्हें आपके लिए कुछ करने नहीं देगा साथियों, कॉंग्रेस हर उस व्यक्ति से नफरत करती है, जो सामान्य मानवी की बात करता है जो उनके ब्रस्टाचार को सामने लाता है, जो उनकी स्वार्थ भरी राज लीती पर प्रहार करता है कॉंग्रेस की नफरत उससे पर्मनेंट हो जाती है, अभी इस चुनाव मैं भी कॉंग्रेस ने फिर से मुझे गालियां देने का काम शुरू कर दिया है मैंने देखा, किसी ने उन गालियों की लिस्ट बनाई है, और वो गालियों की लिस्ट मुझे दी है अब तक मुझे ये कॉंग्रेस के लोगों ने 91 टाइम, 91 टाइम अलग अलग गालिया दिया है अरे कॉंग्रेस ने ये गालियों की डिक्शनेरी में टाइम खराब करने के बजा आए अगर इतनी मैनत उन्होंने गुड गवर्नस में के लिए की होती, कॉंग्रेस कारकरताओं का उच्छा बढ़ाने के लिए किया होता तो आज कॉंग्रेस की ऐसी दुर्दशा न होती, ऐसी दयनियस्तिति नहीं आती लेकिन साथियों, जो भी गरीब के लिए काम करता है, जो देश के लिए काम करता है, उसे अपमानित करना, ये कॉंग्रेस का इतियास है मैं अकेला नहीं हूँ, जिस पर इस तरह के हमले किये गए आपको मालूम है पिछले चुनाव में, चोकिदार चोर चलाया, फिर आगे बढ़ गए मोदी चोर चलाया, फिर पूरा ओभी सी समाच चोर है चलाया, और अभी तो चुनाव की शुरुआत हुई करनाटका में, और मेरे लिंगायत भाईयों बेहनों को भी चोर कहने की हिम् कॉंग्रेस के लोग कान खोल करके सुन ले, आपने जब जब जिसको गाली दी है, उन्होंने आपको ऐसी सजा दी है, ऐसी सजा दी है, आप दुबारा खड़े नहीं हो पाए हैं इस बार करनाटका में भी, ये गाली का जवाब, इनके सम्मान पर जो चोर्ट पहुची है, उसका जवाब वोर्ट से दिया जाएगा, वोर्ट से दिया जाएगा भाई ये भेनो, जब ये लोग मुझे गाली देते हैं, अब इतनी गालिया हो गई, 91, और उनके टॉप मोस नेता देते रहें, कोई ऐसे नहीं, छोटे मोटे कार करता नहीं और तम मैं सोथता हूँ, कि भाई ये कॉंग्रेज ऐसी पार्टी है, उसने तो संविधान दिर्माता, बाबा साब आमबेड कर को भी ऐसी ऐसी गालिया दी थी, बाबा साब को भी छोड़ा नहीं था एक बार खुद बाबा साब ने सारवजरिक तोर पर विस्तार से बताया था, कि कॉंग्रेज उन्हें बार बार गालिया देती है कॉंग्रेस ने बाबा साब को क्या क्या नहीं कहा कॉंग्रेस बाबा साब को राक्षस राष्ट दोही दगाबाद दोस आप सुन करके हैरान हो जाएंगे उस जमाने में बाबा साब जैसे महापुरुच को कॉंग्रेस ने ऐसी ऐसी गालिया दी थी कितने ही अपमान जनक सब्दों से वो आए दिन बावा साब को अपमानित करते थे आज भी हम लोग देखते हैं कि कॉंग्रेस कैसे वील सावर गर्जी को गालिया देती रहती है कॉंग्रेस ने देश के जिन महान सपुतों को गालिया दी है बड़े से बड़े महापुरोस उनकी गालियों के शिकार हुए है और जब यह सब मैं देखता हूँ तो मुझे लगता है चलिए कॉंग्रेस भी मुझे इतना उन लोगों की तरह सम्मान देती है जो उन्होंने बाबा साम आम बेड़ कर को दिया जो उन्होंने बीर सावर कर को दिया वैसी ही गालिया मोदी को दे रहे हैं अब बाबा साम बीर सावर कर की तरह अगर हो मोदी को गाली देते हैं तो मैं तो इसे उपहार मानता हूँ और गांग्रेस गाली देने में समय बरबाद करती रहेगी मैं जन्ता जन्नाजन की सेवा में अपने आपको खपाता रहूँगा दिन रात काम करूँगा ज्यादा काम करूँगा आपके आशिरवात से सारी गालिया मिट्टी में मिल जाएगी दोस्तों सारी गालिया मिट्टी में मिल जाएगी झाल झाल